इस वक्त की एक ऐसी बड़ी खबर आपको हम दिखाने जा रहे हैं जो कि काफी चौंका देने वाली है। आपको बता दें कि एक लड़का जब एक किन्नर को अपनी पत्नी बनाकर घर लाया तो देखते ही देखते उस लड़के की मां बेहोश हो गई। बता दें कि प्यार अंधा होता है, ये तो आपने सुना ही होगा, लेकिन अब देखने को मिल रहा है। ये ताजा मामला रोहतास जिले के कारगहर का है, जहां एक युवक ने प्रेम प्रसंग में किन्नर से शादी रचा ली है। किन्नर के साथ युवक के साथ फेरे लेने की चर्चा इलाके में अब खूब हो रही है। दरअसल जिले के कारगहर के रहने वाले गोलू कुमार का बगल के ही पानापुर गांव के किन्नर नंदनी से तकरीबन एक साल पहले किसी नाच प्रोग्राम के दौरान मुलाकात हुई थी, जिसके बाद नजदीकियां बढ़ने लगी और दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगे। नंदनी के प्यार में होश गवाए गोलू ने कुछ दिन पहले मंदिर में शादी भी रचा ली। बताया जाता है कि समाज के लोक लाज के कारण किराए के मकान लेकर कारगहर में नंदनी रहने लगी और गोलू भी नंदनी के साथ जीवन बिताना शुरू किया। लेकिन जब इस बात की जानकारी घर वालों को हुई तो उनके होश तक उड़ गए। आपको बता दें कि परिवार के सदस्यों ने गोलू को नंदनी से दूर करने की कोशिश भी की, लेकिन गोलू नंदनी के साथ सात जन्मों तक निभाने को तैयार है। वहीं परिवार के सदस्यों के द्वारा गोलू को दूर करने की बात जैसे ही नंदनी को पता चला, वह गोलू के घर पहुंच गई। वहीं जब किन्नर बहू ससुराल पहुंची तो घर वालों के होश उड़ गए और सास वहीं पर बेहोश हो गई, जिसके बाद किन्नर बहू मुंह पर पानी डालकर उसे होश में लाई। वहीं ग्रामीणों के मुताबिक कई घंटों तक घर में हाई वोल्टेज ड्रामा चला। कोई सिर पकड़कर बैठ गया तो कोई बेहोश हो रहा था। देखते ही देखते ग्रामीणों की भीड़ जुट गई। विवाद बढ़ता देखकर गांव के लोगों ने नंदिनी को समझा बुझाकर वापस भेज दिया। लेकिन एक सामान्य युवक की किन्नर से शादी करना क्षेत्र में अब चर्चा का विषय बना हुआ है।
शादी कर लिया छक्का से।
कौन शादी कर लिया है?
बोलो।
हाँ तो ये कैसे इन लोग का प्रेम हुआ था?
ये नाचपट्टी में रहते थे आ, उसी में रहते रहते एक घर पे आते थे यहाँ एक आदमी दूसरे के घर।
हम्म।
वो सही संबंध हो गया नाच यहाँ नाच होता था वो सही शादी कर लिया।
हम्म।
आ, अपने घर आने के बाद उनको माँ बाप बोल रहे हैं कि हम नहीं रखेंगे इनको।
हम्म। हम्म।
नहीं रखेंगे तो ये यही बवाल हो गया है।
अच्छा। क्या नाम है आपका?
छोटू।